आरजीकर मेडिकल कॉलेज में डॉक्टर के रेप और हत्या मामले पर सुप्रीम कोर्ट में फिर से सुनवाई शुरू हो गई। चीफ जस्टिस डीवाई चंद्रचूड़ और जस्टिस जेबी पारदीवाला और जस्टिस मनोज मिश्रा की पीठ इस मामले की सुनवाई कर रही है। पीठ ने सुनवाई के दौरान बंगाल सरकार से कई सवाल। नमस्कार, मैं हूँ शारदा सिंह आपके साथ और आप देखना शुरू कर चुके हैं The Kantap. दरअसल कोलकाता के आरजीकर मेडिकल कॉलेज में डॉक्टर से बलात्कार और हत्या मामले पर सुप्रीम कोर्ट में फिर से सुनवाई शुरू हो गई। Chief justice D Y Chandrachud, justice J B Pardiwala और जस्टिस मनोज मिश्रा की बेंच इस मामले की सुनवाई कर रही है। सीबीआई ने जांच पर अपनी स्टेटस रिपोर्ट पीठ को सौंप दी है। मामले की सुनवाई के दौरान चीफ जस्टिस ने पूछा कि प्रिंसिपल का घर कॉलेज से कितनी दूर है। इस पर सॉलिसिटर जनरल जवाब देते हुए कहा, प्रिंसिपल का घर कॉलेज से 15 से 20 मिनट की दूरी पर है। बाकायदा सुनवाई के दौरान पीठ ने बंगाल सरकार के साथ साथ सीबीआई के स्टेटस रिपोर्ट पर भी कई गंभीर सवाल पूछे हैं। इतना ही नहीं, सीजेआई ने सीबीआई को अपनी सुनवाई तक ताजा स्टेटस रिपोर्ट दाखिल करने का भी निर्देश दिया है। यहाँ आपको बता दें कि सुनवाई के दौरान सीजेआई ने कहा कि डॉक्टर को वापस ड्यूटी पर लौटना चाहिए, हम उन्हें दी जाने वाली सभी सुविधाएं सुनिश्चित करेंगे। सुप्रीम कोर्ट ने सख्त हिदायत देते हुए कहा कि अगर वे ऐसा नहीं करते हैं तो उनके खिलाफ कड़ी कार्रवाई की जाएगी। कोर्ट ने आदेश दिया कि पुलिस ये सुनिश्चित करेगी कि सभी डॉक्टरों की सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए जरूरी परिस्थितियां बनाई जाएं, जिसमें अलग-अलग ड्यूटी रूम, शौचालय की सुविधा, सीसीटीवी कैमरे लगाने की व्यवस्था शामिल हो। डॉक्टरों को सबसे पहले काम पर लौटना चाहिए और उन्हें काम पर वापस आकर अपना काम पूरा करना चाहिए। आगे सीजेआई ने कहा कि हमने दो दिन का वक्त दिया है, युवा डॉक्टरों को अब अपने काम पर लौटना चाहिए। हम जानते हैं कि जमीन पर क्या हो रहा है, आप पहले काम पर लौटे। जिला कलेक्ट्रेट और पुलिस अधीक्षक सुरक्षा सुनिश्चित करेंगे। आपको अब काम पर लौटना होगा। अगर आप काम पर नहीं आते हैं तो आपके खिलाफ अनुशासनात्मक कार्रवाई की जाएगी और इसके लिए किसी को जिम्मेदार न ठहराए। चीफ जस्टिस ने यह भी कहा कि आप ये नहीं कह सकते हैं कि सीनियर लोग काम कर रहे हैं इसीलिए हम नहीं करेंगे। डॉक्टरों को समाज के प्रति कर्तव्य बनता है। यहाँ आपके लिए ये भी जानना जरूरी है कि कोर्ट ये आदेश देते हुए कहा कि डॉक्टरों की सुरक्षा और संरक्षा सुनिश्चित करने के लिए जिला कलेक्टरों को भी सभी डॉक्टरों के लिए जरूरी व्यवस्था की जानी चाहिए। सरकारी अस्पतालों में पुरुष और महिला ड्यूटी रूम अलग-अलग हों, पुरुष और महिला शौचालय अलग हों। अगर डॉक्टर कल शाम पाँच बजे तक अपना काम फिर से शुरू करते हैं तो डॉक्टरों के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं की जाएगी, लेकिन अगर डॉक्टर उपलब्ध सुविधाओं के बावजूद रिपोर्ट नहीं करते हैं तो डॉक्टर्स के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। इससे पहले भी सुनवाई के दौरान सुप्रीम कोर्ट ने इस घटना को भयावह करार दिया था और डॉक्टरों अन्य स्वास्थ्य पेशेवरों की सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए एक प्रोटोकॉल तैयार करने के लिए 10 सदस्यीय राष्ट्रीय टास्क फोर्स का गठन सहित कई निर्देश जारी किए। बता दें कि 9 अगस्त को कोलकाता के आरजीकर मेडिकल कॉलेज के सेमिनार हॉल के अंदर एक इकतीस वर्षीय ट्रेनी डॉक्टर के साथ रेप किया गया और उसकी हत्या कर दी गई थी। इस अपराध के लिए एक वॉलेंटियर को गिरफ्तार किया गया, जिसका नाम संजय रॉय है। वहीं 22 अगस्त को कोर्ट ने अप्राकृतिक मौत का मामला दर्ज करने में देरी के लिए कोलकाता पुलिस को फटकार लगाई थी। हालांकि इस मामले में प्रिंसिपल संदीप घोष भी cbi की रडार पर है। फिलहाल कोर्ट ने प्रदर्शनकारी डॉक्टरों से काम पर लौटने की अपील करते हुए कहा था कि न्याय और चिकित्सा को रोका नहीं जा सकता। कोलकाता हाई कोर्ट के निर्देश पर मामले की जांच कोलकाता पुलिस से cbi को सौंप दी गई है। फिलहाल इस खबर में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रहा हो तो वीडियो को लाइक, शेयर के साथ साथ सब्सक्राइब भी कर लें और बेल आइकन भी प्रेस कर लें ताकि हर अपडेट आपको सबसे पहले मिले। और देखते रहिए The Kantap. शुक्रिया।